Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं CTC और इन हैंड salary की। तो बहुत टाइम से कमेंट सेक्शन के अंदर बच्चों की सजेशंस और क्वेरीज आ रही थी कि सर CTC और इन हैंड salary या नेट salary जिसे कहते हैं उसके अंदर क्या डिफरेंस होता है। सो आज की वीडियो के अंदर मैं कंप्लीट और थॉरो डिस्कशन करने वाला हूं और वीडियो के बाद आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि CTC और इन हैंड salary के अंदर डिफरेंस क्या होता है, क्या होती है Gross salary, क्या होती है नेट salary या क्या होती है टेक होम salary, सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would request you channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि ऐसी सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। एंड प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर कनेक्ट हो जाना। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन। यहाँ पे हम डेली बेसिस पे बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट पोस्ट करते हैं। एंड आप हमारे साथ फेसबुक ग्रुप पे भी कनेक्ट हो सकते हो, या हमारा फेसबुक ग्रुप है स्टडी बज के नाम। तो फ्रेंड्स आपने हर बार एक टर्म सुना है पैकेज, ठीक है, कि फॉर एग्जाम्पल इसका एक्स अमाउंट का पैकेज लगा, इसका वाई अमाउंट का पैकेज लगा, या आपने सुना है कि यार इसका टोटल ईयरली पैकेज इतने लैक्स पर एनम का है। तो CTC क्या होता है? CTC वो पैकेज ही है, यानी कि CTC की फुल फॉर्म होती है कॉस्ट टू द कंपनी। अगर मैं इसको बहुत सिंपल तरीके से आपको बताऊं तो CTC वो अमाउंट होता है जो कि कंपनी आपके ऑफर लेटर के ऊपर मेंशन करती है, यानी कि कॉस्ट टू द कंपनी वो अमाउंट होता है जो पूरा का पूरा पैसा कंपनी आपके ऊपर खर्च करती है पूरे साल के अंदर, उसको कॉस्ट टू द कंपनी बोला जाता है। इसके अंदर बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले आपकी बेसिक salary होती है, उसके बाद हाउस रेंट अलाउंस होता है, फिर बेसिक अलाउंस होता है, ट्रैवल अलाउंस होता है, मेडिकल अलाउंस होता है, कम्युनिकेशन अलाउंस होता है, या और भी कोई अलाउंस हो सकता है, फूड अलाउंस हो सकता है, ट्रांसपोर्ट अलाउंस हो सकता है, किसी भी तरीके का, या प्रोविडेंट फंड होता है, पेंशन फंड हो सकता है, कोई इंसेंटिव कंपनी आपको दे रही है, कोई बोनस आपको दे रही है, कभी ज्वाइनिंग बोनस होता है, कभी डेफर्ड बोनस होता है, या कोई वेरिएबल पे दे रही है, या परफॉर्मेंस पे दे रही है, या किसी तरीके के कोई स्टॉक ऑप्शंस दे रही है। स्टॉक ऑप्शंस का क्या मतलब होता है, जब आपका पैकेज बड़ा हो जाता है या जब आपके CTC बड़ा हो जाता है तो उसके अंदर कंपनी आपको कुछ अमाउंट के शेयर्स भी देती है ताकि आपको एक ओनरशिप वाली फील कंपनी की आ सके। तो इन सारे एलिमेंट्स का जब हम सम टोटल कर देते हैं तो उसको कॉस्ट टू द कंपनी बोला जाता है, या फिर सिंपल टर्म्स के अंदर पैकेज बोला जाता है। यानी कि CTC तीन चीजों का सम टोटल होता है, यानी कि कंपनी ने जो आपको डायरेक्ट बेनिफिट्स दिए, दूसरे आपको जो इनडायरेक्ट बेनिफिट्स दिए, या आपने किसी तरीके के सेविंग्स कंट्रीब्यूशन कंपनी ने आपसे करवाए, तो उस सबको कॉस्ट टू द कंपनी बोला जाता है। अब फॉर एग्जाम्पल एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जाम्पल डायरेक्ट बेनिफिट्स क्या हो सकते हैं, यानी कि जो बेसिक salary है या डीएनएस अलाउंस है या कन्वेंस अलाउंस है, आपको ट्रैवल करने के लिए अगर कंपनी ने कोई पैसा दिया है, या एचआरए दे रही है, या मेडिकल अलाउंस दे रही है, या एलटीए घूमने फिरने के लिए ट्रैवल के लिए कोई अलाउंस दे रही है, कोई व्हीकल अलाउंस है, कोई टेलीफोन या मोबाइल अलाउंस है, कोई इंसेंटिव या बोनस आपको मिल रहा है, या कोई भी आप एक सिटी से दूसरी सिटी में जाके काम कर रहे हो उसके लिए कोई कॉम्पनसेटरी अलाउंस कंपनी आपको दे रही है, तो ये सारे तो डायरेक्ट बेनिफिट्स हो गए।
इसके अलावा कुछ इनडायरेक्ट बेनिफिट्स भी कुछ एम्प्लॉयर्स देते हैं। मान लीजिए कि इंटरेस्ट फ्री लोन मिल गया तो कंपनी का तो खर्चा हो ही रहा है ना, तो वो भी आपके CTC के अंदर ऐड होता है। या कंपनी आपको फूड कूपन्स या सब्सिडाइज्ड मील्स प्रोवाइड कर रही है तो वो भी आपके इनडायरेक्ट बेनिफिट्स के अंदर आता है। अगर कोई कंपनी लीज्ड एकोमोडेशन कंपनी ने लीज पे ली हुई है और आपको दे दी है तो वो भी आपके लिए इनडायरेक्ट बेनिफिट है। या आपके लिए कोई मेडिकल या लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम कंपनी पे कर रही है, या कोई इनकम टैक्स की सेविंग्स है, या ऑफिस रेंट, ऑफिस स्पेस की कोई रेंट है, तो ये सारे इनडायरेक्ट बेनिफिट्स हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम तीसरे कंपोनेंट के बारे में बात करें तो वो होता है सेविंग्स कंट्रीब्यूशन। तो फॉर एग्जांपल सेविंग्स कंट्रीब्यूशन क्या हो गया, अगर कोई कंपनी ने आपको सुपर एनुएशन बेनिफिट दिया है तो सुपर एनुएशन बेनिफिट का क्या मतलब होता है, आपको रिटायरमेंट तरीके का कोई बेनिफिट मिल रहा है, या ईपीएफ में कंट्रीब्यूशन हो रहा है एम्प्लॉयर प्रोविडेंट फंड के अंदर जो कि मैंडेटरी होता है एज पर लॉ, या ग्रेचुटी का आपके बिहाफ पे कोई कंपनी आपके लिए कोई पैसा जोड़ रही है तो उसको भी ग्रेचुटी के अंदर ऐड कर दिया जाता है। इसके अलावा और भी चीजें होती है, मान लीजिए अगर एटीसी की कोई इन्वेस्टमेंट है या उसके बिहाफ पे आपके बिहाफ पे कंपनी ने करी है तो वो भी आपके CTC के अंदर ऐड हो जाता है। एटीसी क्या होती है, इनकम टैक्स सेव करने के लिए कुछ इन्वेस्टमेंट्स करनी होती है, तो वो भी आपके पैकेज के अंदर ऐड हो जाता है या आपके CTC के अंदर ऐड हो जाता है। तो अब आती है फ्रेंड्स हमारे पास नेक्स्ट Gross salary. तो Gross salary क्या होती है, जो आपका CTC है उसके अंदर से जब हम ग्रेचुटी और ईपीएफ यानी कि प्रोविडेंट फंड के अंदर जो कंट्रीब्यूशन करा गया है उसको हटा देते हैं तो उसको हम Gross salary कहते हैं। अब प्रोविडेंट फंड क्या होता है, प्रोविडेंट फंड के अंदर मिनिमम 12% कंट्रीब्यूट करना होता है आपको बेसिक प्लस डियरनेस अलाउंस का। एम्प्लॉय भी कंट्रीब्यूट करता है, एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूट करता है, और जब सुपर एनुएशन की एज 58 इयर्स की हो जाती है तो एम्प्लॉय अपना सारा का सारा पैसा पीएफ का निकाल सकता है। ग्रेचुटी क्या होता है, ग्रेचुटी एक्चुअली उन लोगों को दिया जाता है जिनकी लॉन्ग सर्विस होती है, यानी कि मिनिमम 5 इयर्स की आपको सर्विस करनी जरूरी है, तभी आप ग्रेचुटी के लिए एलिजिबल हो जाते हो। और हर साल का कुछ कुछ पैसा ग्रेचुटी का कंपनी आपके बिहाफ पे जोड़ती रहती है, और वो जब आप कंपनी क्विट करके जाते हो 5 साल के बाद तो वो ग्रेचुटी का पैसा आपको मिलता है। एंड उसके बाद फ्रेंड्स लास्ट हमारे पास आती है नेट सैलरी या टेक होम सैलरी, यानी कि हमने Gross salary के अंदर से जब इनकम टैक्स सब्ट्रैक्ट कर दिया और प्रोफेशनल टैक्स भी हटा दिया तो फाइनली जो कंपोनेंट हमारे हाथ में बचता है उसको इन हैंड सैलरी कहा जाता है। तो इनकम टैक्स का रेट डिपेंड करता है कि आपकी इनकम कौन से स्लैब के अंदर आ रही है। ये 5% से लेके 30% तक इनकम टैक्स का रेट हो सकता है। उसके बाद प्रोफेशनल टैक्स बहुत कम होता है, बहुत सारी स्टेट्स में है, बहुत सारी स्टेट्स में नहीं भी है। ये मैक्सिमम ढाई हजार रुपए ही होता है, ये मैक्सिमम है इसका। तो जब आप Gross salary के अंदर से इनकम टैक्स निकाल दोगे और प्रोफेशनल टैक्स निकाल दोगे तो जो पैसा एंड में आपके हाथ में बचता है उसको हम इन हैंड सैलरी या टेक होम सैलरी कहते हैं। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर यार मैंने आपको बिल्कुल क्लियर कर दिया कि CTC क्या होती है, Gross salary क्या होती है, नेट सैलरी क्या होती है। एंड I guess अब आपके माइंड के अंदर बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि तीनों के अंदर डिफरेंस क्या होता है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक जरूर करना। ऐसी वीडियोस हम फ्यूचर में और भी बनाते रहेंगे। प्लीज आप हमारे साथ हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पर जरूर कनेक्ट हो जाना, जो कि है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन में। और अगर आपको पेन ड्राइव कोर्स में एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है Studybuzz dot co dot in, यहाँ जाके कंप्लीट डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। और अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.